रात के ग्यारह बज रहे थे। आज ठंड बहुत ज़्यादा थी। एक अट्ठारह साल का नौजवान लड़का थका हुआ अपने घर की तरफ जा रहा था। इस लड़के का नाम आयुष था। आयुष विधवा माँ का इकलौता बेटा था। आयुष अपने घर का खर्चा चलाने के लिए अपनी पढ़ाई छोड़ कपड़े की कारखाने में काम करता था। कभी कभार वो अपनी माँ से इजाज़त लेकर कारखाने में ही ओवर टाइम काम करता था ताकि थोड़े ज़्यादा पैसे कमा सके। पर उसे क्या पता था कि जब वो ओवर टाइम करता है तो उसके पीठ पीछे घर पर कैसे कैसे काम होते हैं, जिनसे वो अभी तक रूबरू नहीं हुआ था। और आज भी आयुष ने अपनी माँ से इजाज़त लिया था। उसकी माँ वो तो चाहती ही थी कि वो घर देर से लौटे, इसलिए वो उसे इजाज़त दे देती थी ओवर टाइम करने के लिए। कारखाने में वो ओवर टाइम करने के बाद वो थका हुआ था, अपने घर की तरफ बढ़ता जा रहा था। चलते चलते कुछ देर बाद घर आ गया। घर में दाखिल होने के लिए आयुष ने सोचा, चलो मैं घर के पीछे वाले रास्ते से अंदर चला जाता हूँ। आयुष ने सोचा, अगर घर के आगे वाले दरवाजे से जाऊँगा तो माँ को दरवाज़ा खोलना पड़ेगा, जिस वजह से माँ की नींद खराब हो जाएगी। बेचारी दिन भर वैसे ही लोगों के घर में बर्तन धोने का काम करती है, बेचारी थक हार कर सोई होगी, पर उसको सच का तो कुछ पता ही नहीं था। इसलिए आयुष घर की पीछे वाली खुली हुई दीवार से घर के अंदर जाने की सोचा। चांदनी रात थी, इसलिए दूर से ही सब दिखाई दे रहा था। आयुष उस दीवार के पास पहुंच गया जिस दीवार से उसे कूद कर अंदर जाना था। वो उस दीवार पर चढ़कर अभी कूदने की सोच ही रहा था कि अंदर से दीवार पर कोई चढ़ा और बाहर की तरफ कूदा। कूदने वाले ने आयुष को नहीं देखा और आयुष भी उस आदमी का चेहरा नहीं देख सका, क्योंकि कूदने वाले ने अपने चेहरे को शॉल से ढक लिया था। उस आदमी को देख आयुष का दिल ज़ोरों से धड़कने लगा। वो मन में सोचने लगा कि हे भगवान, लगता है कि आज मेरे घर में कोई चोर घुस आया था। आयुष ने घबराते हुए अपने घर के अंदर छलांग लगाई और छलांग लगाते ही जो मंजर उसने अपनी आंखों से देखा, उस मंजर को देखते ही उसे एक बहुत बड़ा झटका लगा। उसने देखा कि उसकी माँ उस दीवार के करीब खड़ी थी जहाँ से वो आदमी कूदा था। आयुष जिस आदमी को चोर समझ रहा था, आयुष को देखते ही उसकी माँ सन्न हो गई। वो और घबरा गई और बोली, आयुष तुम तुम इधर से क्यों आए हो? आयुष को देखने के बाद उसकी माँ ने अपनी नज़रें झुका ली। आयुष गौर से अपनी माँ की तरफ देख रहा था। वह दूध पीता बच्चा नहीं था जो कुछ समझ न सके। अब आयुष को सब समझ में आ गया था कि वो कोई चोर नहीं था, बल्कि वो तो हमारी घर की इज्जत को तार तार करने आया था। ये सब सोचने के बाद आयुष का पूरा शरीर कपकपा गया और वो अपनी माँ की बातों का जवाब दिए बगैर ही अपने रूम में चला गया। कड़ाके की ठंड थी, पर आयुष का पूरा बदन मानो गुस्से से तप रहा था। वो गुस्से से मन ही मन सोच रहा था कि वो कोई चोर नहीं था, चोर तो चुपके से आता है, पर उसे तो बुलाया गया था।
माँ का बेटे से नज़रें चुराना और परेशान दिखाई देना उसे बहुत कुछ समझ आ गया था। आज माँ आगे बढ़कर उसके माथे को भी नहीं चूमा और ना ही आज उससे खाना खाने को कहा। उसे नींद नहीं आ रही थी और वो उठकर बिस्तर के इधर उधर चक्कर लगाने लगा। आयुष बहुत बेचैन था और वो दोबारा उस दीवार के पास गया जहाँ से उस आदमी ने छलांग लगाई थी। तभी उसकी निगाह दीवार के पास पड़े एक चीज़ पर पड़ गई। आयुष ने झुककर उसे उठा लिया। वो चीज़ कुछ और नहीं थी बल्कि वो तो किसी मर्द की अंगूठी थी। अंगूठी को देखते ही शायद आयुष पहचान लिया था। उस अंगूठी को देखते ही आयुष का पूरा बदन बेजान सा हो गया। आयुष गुस्से से अपने हाथों को बार बार दीवार पर मार रहा था। वो अपनी आंखों को बार बार अपने शर्ट से पोंछ रहा था। आयुष का पूरा बदन अंगारा बना हुआ था। उसने नज़रें उठाकर आसमान पे चमकते चांद को देखा तो वो चांद से शिकायत करने लगा कि काश ए चांद तू निकला ना होता और आज मेरे सामने ऐसी घटना न होती। और यही सब सोचते हुए आयुष की निगाहें माँ की रूम की तरफ गई। वो सोचने लगा, काश माँ तू भी पापा के साथ मर गई होती, और वो सिसकियाँ सिसकियाँ कर रोने लगा। अंदर कमरे में आयुष की माँ पल्लवी लेटी हुई थी। उसकी भी आंखों में नींद नहीं थी और वो एक टक ऊपर देखे जा रही थी। अपनी नज़रों में वो तो कब की गिर चुकी थी, पर आज वो अपने बेटे की निगाहों में भी गिर चुकी थी। आयुष की माँ आज जान चुकी थी कि आयुष सब कुछ जान चुका है। बेटे की निगाहों में उबलता हुआ गुस्सा देख चुकी थी वो, पर पल्लवी में अब इतनी ताकत नहीं थी कि वो अपने बेटे का सामना कर सके। लेकिन उसने ऐसा क्या किया था, चलिए जानते हैं। आज से 20 साल पहले जब आयुष की माँ पल्लवी शादी के लायक हुई तो उसके घर वालों ने इसके लिए एक लड़का खोजना शुरू कर दिया। कुछ दिनों बाद ही उसको एक रिश्ता मिला। उस लड़के का नाम अमरेश था। उसके माँ बाप ने अमरेश नाम के लड़के से फ़ौरन शादी कर दी। शादी के एक साल बाद आयुष पैदा हुआ। आयुष जब लगभग एक साल का हुआ तो सड़क दुर्घटना में आयुष के पिता अमरेश का एक्सीडेंट हो गया और अमरेश पल्लवी और आयुष को इस दुनिया से अकेला छोड़ के हमेशा के लिए चल बसा। पल्लवी विधवा हो गई। मायके में उसके माँ बाप जिंदा थे। उन्हें पल्लवी का दुख देखा नहीं गया, इसलिए वह उसे अपने पास बुला लिए। जब तक माँ बाप जिंदा थे तब तक तो सब कुछ सही चल रहा था, लेकिन पल्लवी के माँ बाप के गुजरने के बाद उसके भाई भाभी ने उसको ताने कसने शुरू कर दिए। वो लोग यही चाहते थे कि पल्लवी जब हमारे घर से चली जाए। बेचारी मजबूर पल्लवी अपने भाई और भाभी के घर बैठकर नहीं खाती थी, बल्कि घर के सारे काम करती थी। लेकिन फिर भी भाभी को पल्लवी भारी लगती थी। एक दिन पल्लवी की भाभी ने घर में इतना बड़ा हंगामा कर दिया कि पल्लवी को ना चाहते हुए भी अपने ससुराल वापस जाना पड़ा। बरसों बाद उसने अपने ससुराल के घर में कदम रखा था। पल्लवी को वहाँ पर बहुत सुकून मिला। अब पल्लवी और उसके बेटे आयुष को अपने घर में सुकून मिलने लगा। पल्लवी के ससुराल में उसके दो देवर थे। सास ससुर तो पहले ही गुजर चुके थे।
देवरों ने अपने अपने हिस्से में घर बनवा लिए थे और पल्लवी का हिस्सा छोड़ दिया था, जो कि एक कच्चा मिट्टी का मकान था। फिर भी पल्लवी और उसका बेटा आयुष दोनों उस कच्चे मकान में सुकून से रहने लगे। रोजी रोटी के लिए कुछ तो बंदोबस्त करना था और आयुष भी बहुत छोटा था। पल्लवी भी ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी, इसलिए वो लोगों के घरों में बर्तन धोने का काम करने लगी। किसी तरह उसकी रोजी रोटी चलने लगी। धीरे धीरे आयुष भी बड़ा होने लगा, पर जब आयुष तेरह साल का हुआ तो अचानक उसकी तबीयत खराब हो गई। पल्लवी के ऊपर एक और मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा। पल्लवी आयुष को डॉक्टर के पास लेकर गई तो डॉक्टर ने बताया बच्चे के ब्लड कैंसर है। डॉक्टर ने बताया एक साल तक आयुष का इलाज चलेगा, जिसमें लगभग सात लाख रुपयों का खर्चा आएगा। इतने पैसे पल्लवी के पास तो थे नहीं, पर उसे अपने बच्चे की जान हर हालत में बचानी थी, इसलिए वो रोती बिलखती अपने मालिक के घर गई, जिनके घर वो बर्तन धोती थी। रो रो कर उसने अपने बच्चे की ज़िंदगी की भीख मांगी और कहा, मैं आपके घर की ज़िंदगी भर गुलामी करूंगी, बस मेरे बच्चे को बचा लीजिए। पर कहते हैं ना दोस्तों, आज के ज़माने में किसी के पास कितना भी हो, पर आज के ज़माने में कोई किसी को मुफ्त में पैसे नहीं देता। मालिक ने जब पल्लवी की बात सुनी तो वो कुछ देर तक सोचा। उसके बाद उसने कहा, पल्लवी तुम्हें पैसे तो मिल जाएंगे, पर उसके बदले तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। ये सुनते ही पल्लवी मालिक के पैरों पर गिरकर रोने लगी और कहने लगी, मालिक आप जो भी कहेंगे मैं करने के लिए तैयार हूँ, बस मेरे बच्चे को बचा लीजिए। मालिक ने पल्लवी से कहा, मुझे ना तो तुमसे काम करवाना है ना ही घर की गुलामी, मेरी एक शर्त है। पल्लवी ने सोचा, बताइए मालिक क्या शर्त है आपकी, जो आप कहेंगे मैं वो करूँगी, ऐसी क्या चीज़ है। मालिक ने कहा, मैं जब भी चाहूँ पल्लवी तुम्हारे घर आ सकता हूँ, तुमको ये शर्त क्या मंजूर है? अपने मालिक की ये शर्त सुनने के बाद पल्लवी का कलेजा दहल गया और वो बड़ी सोच में पड़ गई। वो ना तो हाँ करना चाहती थी ना ही ना, क्योंकि सात लाख रुपए उसके लिए बहुत ज़रूरी थे। एक मजबूर माँ जिसका बच्चा अपनी ज़िंदगी और मौत के बीच लड़ाई कर रहा हो, पर एक माँ अपने कलेजे के टुकड़े को हर हाल में बचाना चाहेगी। और कहते हैं ना कि माँ को अगर भगवान का दर्जा भी दिया जाए तो वो भी कम है। पल्लवी ने ना चाहते हुए भी इस शर्त के लिए हाँ कर दी और मालिक ने पल्लवी के हाथ में सात लाख का बैग पकड़ा दिया। वो पैसे लेकर अस्पताल गई। अगले दिन से ही आयुष की ट्रीटमेंट शुरू हो गई, पर पल्लवी ने अपने मालिक से जो शर्त रखी थी वो तो हर हाल में पल्लवी को पूरी ही करनी थी। पल्लवी ने अपने बेटे को तो बचा लिया था, पर अपनी इज्जत इज्जत के मामले में वो दूसरे की गुलाम हो गई थी। अब जब रात को आयुष सो जाता था तो उसका मालिक अपनी तन्हाई कम करने आ जाता था। धीरे धीरे समय बीतता जा रहा था। अब आयुष सत्रह से अट्ठारह साल का हो गया था।
पल्लवी ने आयुष को अपने मालिक के कारखाने में नौकरी दिलवा दी थी। पल्लवी के ऊपर उसके मालिक के एहसान बढ़ते जा रहे थे, पर एक माँ सब कुछ बर्दाश्त कर सकती है, पर अपने बेटे की नज़रों में गिरना कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती। एक दिन पल्लवी ने अपने मालिक से कहा, साहब मेरा बेटा बड़ा हो गया है, अब मुझसे ये सब नहीं होगा। उसके मालिक ने कहा, ठीक है, अगर कभी कभार तुम्हारा बेटा देर रात तक घर नहीं आता है तो क्या सही रहेगा? पल्लवी ने ना चाहते हुए भी इस बात पर हाँ कर दी। आयुष कभी-कभी देर रात तक कारखाने में काम करता है या तो कभी-कभी अपने दोस्तों के साथ फिल्म देखने चला जाता था और आज वही दिन था जो आयुष ओवर टाइम करके घर लौट रहा था। पर आयुष ने आज जो देखा उसके लिए बहुत बड़ा दर्द था, पर अब तो जो होना था वो हो गया था। पूरी रात आयुष ने सोचने में निकाल दिया, उसे नींद नहीं आई और जब वो बिस्तर से उठा तब वो अपने माँ के रूम की तरफ बढ़ा। उसने देखा दरवाज़ा खुला हुआ था और माँ फंदे से लटकी हुई थी और उसके हाथ में एक लेटर था। आयुष अपनी माँ को मरा हुआ देख चिल्ला चिल्ला कर रोने लगा। तभी उसकी नज़र लेटर पर पड़ी। उसने जल्दी से अपनी माँ के हाथों से लेटर लिया और पढ़ने लगा। लेटर पर लिखा था, आयुष अब तुम बड़े हो गए हो और अपने पैरों पर खड़े हो गए हो। बेटा, कोई भी माँ सब कुछ बर्दाश्त कर सकती है, पर अपने बेटे की नज़रों में गिरना कभी बर्दाश्त नहीं कर सकती। हाँ, तुमने जो आज देखा वो सच था। पल्लवी ने लेटर में वो सब कुछ लिखा था जिस वजह से वो अपने मालिक की गुलाम हो गई थी। आयुष उस लेटर को पढ़ने के बाद रोने लगा और कहने लगा, माँ मुझे माफ़ कर दे जो मैंने तुझे गलत समझा। मुझे लगा तू अपने अय्याशी के लिए ये सब कर रही है, पर तूने तो अपने कलेजे के टुकड़े को बचाने के लिए ये सब किया। माँ तू मुझे क्यों छोड़कर चली गई? मरने से पहले मुझे ये सारी बातें बता देती तो मैं तुझे बचा लेता। माँ मैं तेरे बिना कैसे जी सकता हूँ? पल्लवी ने लेटर समाप्त करने के बाद लिखा था, बेटा तुम अपने गुस्से पर काबू रखना, किसी से कुछ मत कहना। मैंने तुझे बचाने के लिए क्या कुछ नहीं किया और अगर तुझे कुछ हो जाएगा तो मरने के बाद भी मुझे सुकून नहीं मिलेगा।